भाजपा ने जहां यूपी की 51 सीटों पर प्रत्याशी फाइनल कर दिए हैं, एनडीए में शामिल दलों के उम्मीदवार भी घोषित हैं, लेकिन अभी तक सपा कांग्रेस गठबंधन और एकला चलो की राह पकड़ने वाली बसपा के प्रत्याशियों की सूची नहीं आई है। क्या इंडिया गठबंधन बहिन जी की एंट्री का इंतजार कर रहा है? क्या बहन जी गठबंधन में शामिल होने जा रही हैं? आज हम विश्लेषण करेंगे कि आखिर कांग्रेस की क्या मजबूरी है कि वो मायावती को अपने साथ लाने के लिए कोई भी कुर्बानी देने को तैयार हैं।
वर्ष 2019 लोकसभा चुनाव सपा, बसपा और रालोद ने मिलकर लड़ा, जबकि कांग्रेस अकेले लड़ी और मात्र एक लोकसभा सीट पर सिमट कर रह गई। वहीं गठबंधन का फायदा बसपा को मिला, जो बसपा 2014 में एक भी लोकसभा सीट नहीं जीत पाई थी, वह 2019 में 10 लोकसभा सीट जीत गई। सपा की स्थिति 2014 वाली ही रही, जबकि रालोद जो 2014 लोकसभा चुनाव कांग्रेस के साथ मिलकर लड़ा था, वहीं 2019 में वह सपा बसपा गठबंधन में साझेदार था। दोनों ही चुनावों में पश्चिमी यूपी में जनाधार वाली इस पार्टी को करारी हार का सामना करना पड़ा था। पिछले तीन लोकसभा चुनावों में सपा, बसपा, भाजपा और कांग्रेस के वोट प्रतिशत पर एक नजर डालते हैं। वर्ष 2009 लोकसभा चुनाव में बसपा को सत्ताईस दशमलव चार दो फीसदी मत मिले थे, वहीं समाजवादी पार्टी का मत प्रतिशत तेईस दशमलव दो छह फीसदी रहा था। भाजपा को 2009 में उत्तर प्रदेश में अठारह दशमलव दो सात फीसदी ही मत मिले थे, वहीं कांग्रेस का मत प्रतिशत 2009 में उत्तर प्रदेश में अठारह दशमलव दो पाँच फीसदी रहा था। वर्ष 2014 में जब मोदी मैजिक चला तो यूपी में सभी दलों का मत प्रतिशत गड़बड़ा गया और उनके मंसूबे भी ध्वस्त हो गए। 2009 की तुलना में भाजपा का वोट शेयर चौबीस फीसदी दो हज़ार चौदह में बढ़ा और भाजपा को बयालीस दशमलव छह तीन फीसदी मत 2014 में प्राप्त हुए थे। समाजवादी पार्टी का मत प्रतिशत गिरा और बाईस दशमलव तीन पाँच फीसदी मत सपा को प्राप्त हुए थे। वहीं बसपा को 2009 की तुलना में 2014 में करीब आठ फीसदी मतों का घाटा हुआ और बसपा को मात्र उन्नीस दशमलव सात सात फीसदी मत प्राप्त हुए थे। वहीं कांग्रेस के प्रदर्शन पर 2009 की तुलना में 2014 में बड़ा असर पड़ा। कांग्रेस का वोट प्रतिशत लगभग ग्यारह फीसदी गिरकर मात्र सात दशमलव पाँच तीन फीसदी ही रह गया। 2019 में सपा, बसपा और रालोद ने गठबंधन बनाया, जबकि कांग्रेस अकेले ही चुनाव में उतरी। 2019 लोकसभा चुनाव में भाजपा को लगभग 50 फीसदी मत प्राप्त हुए। 2019 में भाजपा को उनचास दशमलव नौ आठ फीसदी मत पड़े, जबकि रालोद और बसपा के साथ गठबंधन में लड़ी समाजवादी पार्टी को अठारह दशमलव एक एक फीसदी, बसपा को उन्नीस दशमलव दो तीन फीसदी ही मत प्राप्त हुए। वहीं कांग्रेस को 2019 लोकसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश में छह दशमलव तीन छह फीसदी मत प्राप्त हुए। गत विधानसभा चुनाव में ये समीकरण फिर उल्टे।
सपा ने इस चुनाव में रालोद और सुहेलदेव पार्टी के साथ गठबंधन बनाया और भाजपा के साथ अपना दल निषाद पार्टी जैसे दल गठबंधन में शामिल थे, जबकि बसपा और कांग्रेस इस चुनाव में अलग अलग उतरी। इस चुनाव में समाजवादी पार्टी को बत्तीस फीसदी, जबकि भाजपा को इकतालीस दशमलव तीन नौ फीसदी मत मिले। वहीं बसपा का मत प्रतिशत गिरकर बारह दशमलव आठ आठ फीसदी ही रह गया, जबकि कांग्रेस को मात्र दो दशमलव छह छह फीसदी ही मत प्राप्त हुए। अब सपा यूपी में मुख्य विपक्षी पार्टी है, जबकि मत प्रतिशत पर गौर करें तो बसपा तीसरी सबसे बड़ी पार्टी है। लोकसभा चुनाव आते आते विधानसभा चुनाव में सपा के मुख्य साझेदार रहे चौधरी जयंत और ओम प्रकाश राजभर एनडीए में शामिल हो चुके हैं। सपा का कांग्रेस के साथ गठबंधन हो चुका है। बसपा अभी भी अकेले चुनावी समर में उतरने का दम भर रही है। ऐसे में सपा, बसपा और कांग्रेस का गठबंधन इस लोकसभा चुनाव में एक दूसरे के लिए सहारा बन सकता है, लेकिन विधानसभा चुनाव की तुलना लोकसभा चुनाव से नहीं की जा सकती। ये चुनाव मोदी का है और मोदी इस समय अपनी लोकप्रियता के चरम पर हैं। ऐसे में विपक्षी दलों के लिए गठबंधन सियासी ऑक्सीजन जरूर साबित हो सकता है। यूपी में अपना मजबूत आधार रखने वाली बसपा और दिनों दिन रसातल में जा रही कांग्रेस के लिए गठबंधन सियासी संजीवनी का काम कर सकता है, लेकिन 2019 में सपा बसपा के सियासी गणित पर मोदी मैजिक भारी पड़ा था। Vijay Baghel, SEA NEWS AGRA.